बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। PK PROPERTY GUIDE से मैं आपका होस्ट चौधरी कामरान, आप देख रहे हैं PK PROPERTY GUIDE। जैसा कि बहरिया टाउन ने फॉर्म लॉन्च किए, मैंने इसके बारे में बड़ी देर पहले वीडियो देनी थी, लेकिन मैंने ख़ुद ही इस वजह से वीडियो नहीं दी थी कि उस वक्त जो मार्केट का एनालिसिस करना जो है वो टाइम नहीं था, क्योंकि एक चीज़ की लॉन्चिंग थी, लोग प्रेडिक्शंस दे रहे थे, लेकिन वो प्रेडिक्शंस जितनी भी थी वो सारी हवा में थी। क्योंकि जब भी कोई सोसाइटी या कोई भी इस तरह की लॉन्चिंग होती है, कुछ दिन गुजरने के बाद उसका पता चलता है कि वो है क्या है और उसके मार्केट पे क्या असरात आएंगे। आज की ये जो मेरी वीडियो है ये बहरिया टाउन के स्पेशली फॉर्म से रिलेटेड वीडियो है। मैं अपनी इस वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा कि ये फॉर्म अगर ख़रीदने हैं तो क्यों ख़रीदने हैं और किस प्राइस पे ख़रीदने हैं और जो है इनका क्या इम्पैक्ट होगा कल को बहरिया टाउन लॉन्चिंग के ऊपर। डिटेल वीडियो इंशाल्लाह शेयर करूंगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक एंड शेयर कर दीजिए। जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं वो ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल के आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी gulberg islamabad और बहरिया टाउन से रिलेटेड जितनी भी वीडियो हैं आपको टाइम बाय टाइम मिलती रहे। Bahria Town Peshawar ने एक फॉर्म लॉन्च किया जिसको इन्होंने नाम दिया है जी सर्वे फॉर्म का। अगर हम कहें जिस तरह के हमारे दीगर दोस्त जो भी हैं वीडियोस में बताते हैं जी कि बहरिया ने ये फॉर्म एक सर्वे एडजस्ट करने के लिए कहा लॉन्च किया गया, तो ये बात वन साइडेड हो जाएगी। इसमें अगर मैं आपको सच्चाई बयान करूं तो देखें, इसमें बहरिया टाउन ने पैसा भी इकट्ठा करना था। ये फॉर्म लॉन्च हुए, इसकी सेवेंटी थाउजेंड फॉर्म की प्राइस जो है वो बहरिया टाउन की तरफ से तय की गई। अब इन फॉर्म्स की मद में जो पैसा इकट्ठा करना था उससे ज़ाहिर सी बात है लैंड की परचेजिंग है, क्योंकि ये बिलियंस में अमाउंट इकट्ठी हुई है, ये मिलियंस में नहीं है, ये बिलियंस में अमाउंट है। अब इन फॉर्म्स को ज़ाहिर सी बात है पहले जो फॉर्म पहले इन पास जो भी जिन इनके थे कराची बहरिया टाउन में जो लॉन्च हुए थे उनकी प्राइस बड़ी मिनिमम थी, पाँच हज़ार, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, ज़्यादा प्राइस नहीं थी। लेकिन इस दफ़ा सत्तर हज़ार रुपये इन्होंने उसकी फेस वैल्यू रखी है। और उसके बाद आपको पता है कि बहरिया की इन पास्ट भी जो भी इनकी रिप्यूट है उस पॉइंट ऑफ व्यू से, चाहे वो एक जस्ट जिसको कहें कि एक कोई असिस्टेंट फॉर्म भी इशू करें, ये तो मेन फॉर्म है, वो भी इस मार्केट में जो है ना हाइप क्रिएट कर देता है। अब इस फॉर्म में जैसे ही लॉन्चिंग हुई तो इस फॉर्म ने मार्केट में अच्छी खासी हाइप क्रिएट कर दी। अब अगर मैं इसके बारे में बात करूं कि ये फॉर्म क्यों लॉन्च किया गया और इसका क्या बेनिफिट होना है अगर इसमें आप इन्वेस्टमेंट करते हैं या इसको लेकर फॉर्म फिल करके जमा करवाते हैं, तो जो फर्स्ट इसकी बात है कि इसकी जो सर्वे फॉर्म की बेसिक लॉन्चिंग ये थी कि एक सर्वे कंडक्ट करना बहरिया की मैनेजमेंट की तरफ से कि आया कि जो है लोग पाँच मरला प्लाट के बाहर ज़्यादा हैं, सात मरला के ज़्यादा हैं, दस मरला के ज़्यादा हैं, कनाल या कमर्शियल की तरफ एक्टिविटी। एक तरफ सर्वे भी कंडक्ट हो जाएगा, दूसरी तरफ जो है पैसा भी मार्केट से एक अच्छी खासी अमाउंट क्रिएट हो जाएगी जिससे ज़मीनें क्लियर करना आसान होगी। क्योंकि ज़ाहिर सी बात है कोई भी बिल्डर अपनी पॉकेट से पैसा नहीं लगाता, हमेशा आवाम का पैसा आवाम पे लगा दिया जाता है।
सेम इसी तरह ये सर्वे फॉर्म लॉन्च किया गया, इसकी फेस वैल्यू रखी गई और कहा गया कि इसको अभी ये ओपन मार्केट में ट्रेड होगा, हो सकता है छः महीने हो, हो सकता है साल भी ट्रेड हो, ये कोई टाइम पीरियड स्पेसिफिक नहीं किसी को बताया गया। लेकिन कह रहे हैं कि बहुत जल्द दो तीन माह के अंदर जो है इसको क्लोज़ करेंगे, लोग इसमें फिलअप करके इसको जमा करवाएंगे। इसमें मेंशन किए हुए हैं कि आपको कौन सा प्लॉट चाहिए, पाँच सात दस जो भी साइज़ चाहिए वो आप टिक करें, कैटेगरी चाहिए, नॉन कैटेगरी चाहिए। तो इससे एक तो इनको मार्केट पोटेंशियल सर्वे में मिल जाएगा कि मार्केट पोटेंशियल क्या है, सेकंड पैसा भी आ गया, थर्ड ये है कि जो क्लाइंट भी इसको फिल करके जमा वहाँ सबमिट कराएगा वो एक बाउंडनेस हो जाती है क्लाइंट की और डेवलपर की एक बाउंडनेस हो जाती है। तो इसमें हर वो बंदा जिसने बहरिया टाउन में इन्वेस्टमेंट करनी है, प्लॉट लेना है, कमर्शियल प्लॉट लेना है, रेजिडेंशियल लेना है या कोई भी इन्वेस्टमेंट करनी है, वो ये फॉर्म ज़रूर लेगा, इस फॉर्म को लेकर सबमिट कराएगा, इस पर बैलेटिंग होगी, जिन जिन फॉर्म्स के नंबर निकल आए उनको प्लॉट जो भी साइज़ उनका प्लॉट निकलेगा वो उनको कहा जाएगा कि आप डाउन पेमेंट सबमिट करवाएं। और जो रिमेनिंग फॉर्म बचेंगे, क्योंकि ये क्वांटिटी प्लॉट्स की क्वांटिटी से ढेर ज़्यादा है इनकी फॉर्म्स की, ये जो फॉर्म्स की फेस वैल्यू बहरिया टाउन ने डिसाइड की हुई है आफ्टर बैलेटिंग, जिन फॉर्म्स के ऊपर प्लॉट निकल आएंगे वो तो डाउन पेमेंट सबमिट कराएंगे ओबियसली, और उनके जो ये फॉर्म्स हैं इनकी एक प्राइस डिसाइड कर दी जाएगी कि इन फॉर्म्स की ये प्राइस है। जैसे जैसे अभी सत्तर हज़ार रुपया है, तीन महीने बाद, छः महीने बाद, जब भी ये एक साल के अंदर अंदर जब भी इसके ऊपर बैलेटिंग होती है, मे बी ये एक लाख रुपये डिसाइड कर दें, एक लाख बीस हज़ार रुपये डिसाइड कर दें या डेढ़ लाख रुपये डिसाइड कर देते हैं जी, इस फॉर्म की वैल्यू कंसीडर की जाएगी। तो जो लोग जिनकी प्लॉट बुक होंगे उनकी तो ऑटोमेटिकली एडजस्ट हो जाएगी फॉर्म उनकी बुकिंग के अंदर, और जिनके पास वो फॉर्म होंगे जिनके ऊपर बैलेटिंग नहीं हुई तो वो मार्केट में या तो अब बेच दिए जाएंगे लोग जो डिसाइडेड प्राइस होगी उस वक्त, जो नेक्स्ट फेस वैल्यू जिसको कह सकते हैं, या फिर वो लोग अपनी जो उनको फाइल्स मिली हुई हैं, जो उनको बैलेट नंबर फॉर्म अलाट हो गए होंगे, बैलेट प्लॉट मिल गए होंगे, उसके अंदर वो एडजस्ट करवा लेंगे। इन शॉर्ट कि इस इन्वेस्टमेंट में नुकसान नहीं होगा। नुकसान उसको होगा कि जो फ्लक्चुएशन के अंदर प्राइस लेट से जैसे पहले दिन एक लाख पैंतीस हज़ार पे भी फॉर्म चला गया था, अब लोग फॉर्म की परचेजिंग के अंदर जो बेसिक कॉन्सेप्ट है कि फॉर्म की परचेजिंग है, अब अगर किसी ने फॉर्म मैक्सिमम लेवल पे परचेज़ किया और कल को वो माइनर लेवल पे आ गया और वो कि मुझे नुकसान हो गया, इसमें उसकी ट्रेडिंग का टाइम नुकसान है, मतलब उसने जो जिस रेट पे परचेज़ किया वो या वो टाइम नहीं था परचेज़ करने का, या उस रेट के ऊपर उसको सजेस्ट नहीं किसी ने किया था तो उसने वो महंगा परचेज़ कर लिया, तो वो उसको नुकसान होगा। अदरवाइज़ एक अच्छे रेट पे परचेज़ किया हुआ, एक फेस वैल्यू पे परचेज़ किया हुआ जो है ना नुकसान नहीं देता। अब इसमें जो मैंने बात दूसरी की थी कि आपको बताऊंगा कि कितने में परचेज़ करें, वो मैं आपको इस वजह से ऑन एयर नहीं बता सकता क्योंकि इसमें बहुत सारी रिस्ट्रिक्शंस होती हैं रेट से रिलेटेड कि इस वक्त मार्केट रेट क्या चल रहा है और किस पे परचेज़ किया जाए। तो इस वजह से जो अगर किसी ने स्पेसिफिकली मुझसे पूछना है तो मेरे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं, आप मैसेज करें, इंशाल्लाह आपको रिप्लाई दे देंगे। इसमें ये जो सट्टाबाजी है इसमें फ्लक्चुएशन बहुत ज़्यादा फॉर्म्स के अंदर हो रही है। आपने किसी ऐसी वैल्यू के ऊपर परचेज़ करना है कि आपको नुकसान ना हो, और कल को जब एडजस्टमेंट होगी ऑटोमेटिकली आपकी सेवेंटी थाउजेंड की जो इन्वेस्टमेंट की होगी वो ज़रूर इसके ऊपर आपको प्रॉफिट देती है, क्योंकि पास्ट में भी ऐसा ही हुआ। नुकसान पास्ट में उन लोगों को हुआ कि जो पंद्रह हज़ार वाला फॉर्म तीन तीन लाख सवा तीन तीन लाख रुपए में कराची का परचेज़ किया गया और बाद में वो फॉर्म एक लाख बीस पच्चीस हज़ार या तीस हज़ार रुपये में एडजस्ट किया तो लोगों ने कहा हम नुकसान में। अब वहाँ बहरिया का कोई कसूर नहीं था, वहाँ मार्केट फ्लक्चुएशन की वजह से, मार्केट ट्रेडिंग की वजह से बहुत ज़्यादा ऊपर चला गया था वहाँ। अब इसमें मस्त बात है कि फॉर्म परचेज़ करना पड़ेगा प्रॉपर्टी की बुकिंग के लिए, जो सर्वे फॉर्म है, और इसको सबमिट कराना पड़ेगा। ये तो मस्त है जिसने भी ख़रीदना है। सेकंड, किस रेट पे परचेज़ करना है वो हमने बता दिया। और थर्ड कि ये क्यों किया जाए, क्यों बहरिया टाउन में इन्वेस्टमेंट किया है। देखिए, मैंने अपनी पहली वीडियो में भी बताया था बहरिया टाउन से रिलेटेड कि ये जिस रीजन में जा रही है वहाँ बहुत ज़्यादा पैसा लोगों के पास, ऑब्वियसली क्योंकि वहाँ लोग ज़्यादा बिजनेसमैन हैं। मे बी कराची से भी ज़्यादा यहाँ इसकी ट्रेड हो, लेकिन इस वक्त जो कुछ पीडीए जो पेशावर डेवलपमेंट अथॉरिटी की तरफ से कहा जा रहा है कि एनओसी अभी नहीं इशू हुआ या लैंड की परचेजिंग है, ये थोड़ा सा टाइम गुजरेगा, ये ज़रूर मलिक रियाज़ साहब करेंगे। ऐसी बात नहीं है कि उन्होंने पहले भी कोई चीज़ अनाउंस की और उससे स्टेप बैक हो गए हों। ये ज़रूर अनाउंस होना है, ज़रूर इसकी लॉन्चिंग होनी है और प्रॉपर, और इसके अंदर अच्छी खासी ट्रेड होनी है। सिर्फ आप लोगों ने ये हमेशा जो है ना बात ज़ेर गौर रखनी है कि आपने कोई भी फॉर्म हो, कल को बुकिंग हो, कुछ भी आपने परचेज़ करना है तो जो परचेज़ आपकी प्राइस होती है ना, परचेज़ वैल्यू है, वो हमेशा मैटर करती है, सेल वैल्यू मैटर नहीं करती। आपकी अच्छी परचेज़ आपको कभी नुकसान नहीं देती। आप जब चाहें कोई बंदा कहे जी अभी आज के दिन परचेज़ कर लें, कल शायद ना मिले, ऐसी बात नहीं होती। हमेशा सट्टाबाजी में ट्रेड चल रही है। पहले दिन फॉर्म एक लाख पैंतीस हज़ार रुपये भी गया था, फिर उसमें डाउन भी आ गया। हो सकता है जिस तरह का सिनेरियो चल रहा है मे बी डाउन भी आया फॉर्म, और डाउन आए इसमें, और ये भी पॉसिबल है कि और अब भी चला जाए, क्योंकि इस वक्त मार्केट में ओवरऑल कोई ऐसी जगह लोगों को नहीं मिल रही जहां वो पैसा इन्वेस्ट करके पैसा कमाए, तो हर कोई, हर इन्वेस्टर जो है इसमें पैसा लगाने की तरफ जा रहा है। तो ये थी फॉर्म से रिलेटेड कि ये फॉर्म क्यों ख़रीदना, कब ख़रीदना है और जो है ना इसकी कितनी प्राइस के ऊपर ख़रीदना है। ये मैंने आपको थोड़ी शॉर्ट सी एक वीडियो आपको अब दे दी है जी। फर्दर कोई क्वेरीज हो बहरिया टाउन से रिलेटेड या मेरी जैसे वीडियोस गुलबर्ग से रिलेटेड आती है, आप मेरे नंबर पे कांटेक्ट करें, इंशाल्लाह आपको एक मुखलिसाना जो है ना मशवरा दिया जाएगा। दुआ में याद रखिएगा। आपका होस्ट चौधरी कामरान, अल्लाह हाफिज़।